अक्सर ऐसा होता है कि तमाम पूजा पाठ के बाद भी जीवन की दिक्कतें समाप्त नहीं होती, कम नहीं होती और बार-बार हम यही सोचकर परेशान होते हैं कि कहीं कुछ कमी तो नहीं रह गई, क्या पूजा पाठ और करना चाहिए या दान धर्म भी करने के बाद अगर जीवन में चैन ना आए तो एक बार अपने घर के वास्तु और आपके पूजा घर के में रखी हुई तमाम तस्वीरों को जरूर देखिए। देखिए, सबसे पहली बात तो पूजा घर जब आप बनाते हैं ना तो सीढ़ियों के नीचे मत बनाइए। वास्तु कहता है कि घर में कभी भी मंदिर को सीढ़ियों के नीचे नहीं बनवाना चाहिए, नहीं तो आपके जीवन में परेशानियां ही परेशानियां रहती हैं और जो सीढ़ी के नीचे मंदिर बनवाने से घर में बेवजह क्लेश होते हैं, बिखराव होते हैं, धन की कमी होती है। बाथरूम के बगल में, वॉशरूम के बगल में भूल कर भी पूजा घर मत बनवाइए, क्योंकि वॉशरूम के ऊपर या नीचे भी नहीं बनाना चाहिए। माना जाता है इससे घर के जो सबसे मेन व्यक्ति हैं, जो मुखिया हैं, उनको कष्ट झेलना पड़ता है। और ख़ासकर आपके बेसमेंट को आप ये नहीं कि पूजा स्थान बना लिए हैं, कहीं भी साइड में भगवान को कर दिए हैं, ऐसा भी मत कीजिए, नहीं तो आपको पूजा का भी फल नहीं मिलेगा और मुसीबतें भी आएंगी। साथ ही आप जब पूजा करते हैं ना तो एक बात का हमेशा ध्यान रखें, आपका फेस दक्षिण दिशा की ओर नहीं होना चाहिए, यानी दक्षिण दिशा में मुंह करके पूजा बिल्कुल भी ना करें। कभी-कभी क्या होता है, कम जगह के कारण लोग अपने बेडरूम में भी पूजा घर बनवा लेते हैं। vastu_shastra के मुताबिक कभी भी अपने बेडरूम में पूजा का घर मत बनवाइए। अगर मजबूरी हो तो चारों तरफ से पर्दे लगा दें और जब भी बनाएं हमेशा ही पूजा घर को उत्तर पूरब दिशा में ही बनाएं। पूजा स्थान के रंग का भी ध्यान रखें, क्योंकि वास्तु कहता है घर में सफ़ेद या क्रीम कलर का ही पूजा घर में प्रयोग करना चाहिए। जब आप भगवान की मूर्ति रखते हैं, तस्वीर रखते हैं, तो हमेशा ही इस बात का ध्यान रखें कि वास्तु के अनुसार कभी भी आपके घर में जो भी मूर्तियां हैं करीब आठ इंच यानी एक बित्ता, आपके हाथ से जो बित्ता होगा, बित्ता तो आपको पता है, उससे ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। आठ इंच से ज़्यादा बड़ी मूर्तियां वास्तु दोष पैदा करती है, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो फिर परेशानी बढ़ेगी। क्योंकि आठ इंच से अगर बड़ी मूर्ति हो तो उसकी प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, नहीं तो घर के जो जैसे आप के जो घर के पति हैं आपके या फिर आपके बच्चे हैं, उनको कष्ट मिलता है, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। वास्तु कहते हैं कि पूजा घर में मूर्ति को भी सही ढंग से रखिए। भगवान की तस्वीर या प्रतिमा कभी भी पश्चिम पश्चिम उत्तर दिशा में मत रखें, नहीं तो आपके हर कार्य बेवजह विघ्न बाधाओं से भरेंगे, मुसीबतें आएंगी, समय पे कार्य पूरे नहीं होंगे। और ये भी एक बात जान लें, पूजा घर में कभी भी देवताओं की तीन तस्वीर ना रखें। अब जैसे कि तीन गणेश जी की तस्वीर है, मूर्ति है, तस्वीर है, देवी जो माँ दुर्गा हैं उनकी तीन प्रतिमाएं हैं, या फिर दो शिवलिंग रख लिया है, दो शंख रख लिया है, सूर्यदेव की दो दो प्रतिमा है, दो दो शालिग्राम है, तो ये सभी चीज़ें ना करें। अब मान लेते हैं आपके घर में है तो आप क्या करेंगे, अब फेंकेंगे तो नहीं ना भगवान, पास के किसी भी मंदिर में प्रेम से रखाइए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका मन बेवजह परेशान रहेगा और धन संबंधी मुश्किलें बार बार आपको जीवन में परेशान करती रहेगी। अब एक और बात, भगवान गणेश की तस्वीर या मूर्ति हर किसी के घर में होता है, माँ लक्ष्मी की भी होती है। तो भगवान गणेश की पीठ में दरिद्रता का निवास होता है, इसीलिए गणेश जी की तस्वीर या मूर्ति इस तरीके से लगाइएगा कि उनकी पीठ बाहर की तरफ हो जाए, यानी दीवार की तरफ हो, ऐसा दीवार जो घर से बाहर की ओर, यानी कि वो दीवार किसी और बेडरूम में ना तब्दील हो या फिर किसी भी रूम में। उम्मीद है आप समझ चुके होंगे। तो इस तरह का आप ज़रूर प्रयोग कीजिएगा कि गणेश जी की जो पीठ है वो घर से बाहर की तरफ दिखाए, ये बहुत ज़रूरी है। और किसी भी देवी देवता का पीठ का दर्शन मत कीजिएगा। देखिए, अब माँ लक्ष्मी की तस्वीर की बात करें तो माँ लक्ष्मी की तस्वीर रखने का सबसे ज़्यादा विशेष ध्यान दिया जाता है। होता क्या है ना, अगर आप घर में सही स्थान पर मूर्ति नहीं रखते, सही तरीके से नहीं रखते, तो फिर धन की देवी रुष्ट हो जाती हैं। सबसे पहली बात तो माँ लक्ष्मी की मूर्ति या तस्वीर पूजा स्थान पर ज़रूर रखें। कई बार आप भूलवश देवी लक्ष्मी की खड़ी प्रतिमा रख देते हैं। अब खड़ा का मतलब क्या हुआ? माँ लक्ष्मी आई और खड़े खड़े चली गई, आपके घर में बैठी भी नहीं। अब माँ बैठेंगी नहीं तो धन कैसे बारिश करेंगी? पुराणों में कहा गया है माँ लक्ष्मी चंचला होती हैं, इसीलिए कभी भी उनकी खड़ी अवस्था में मूर्ति मत रखिए, नहीं तो आपके घर में ज़्यादा देर तक नहीं टिकेंगी। इसीलिए हमेशा गुलाबी कमल पर बैठी हुई माँ लक्ष्मी की तस्वीर को ही रखें। माँ लक्ष्मी का वाहन उल्लू होता है और उल्लू भी चंचल स्वभाव का है, इसीलिए देवी लक्ष्मी की मूर्ति कभी भी उल्लू पर बैठी हुई अवस्था में मत रखिएगा, नहीं तो परेशानी बढ़ जाएगी। माँ लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति एक साथ होती है, ये तो सही है, होनी भी चाहिए, लेकिन इसका सही तरीका क्या है अब जानिए। देखिए, माँ लक्ष्मी की मूर्ति गणेश जी के साथ जरूर रखें, लेकिन माँ लक्ष्मी के साथ आप भगवान श्री हरि को रखें, नहीं तो आपकी पूजा अधूरी मानी जाएगी। कैसे रखेंगे? पहले श्री हरि को रखें, श्री हरि के बाएं साइड माँ लक्ष्मी को रखें और माँ लक्ष्मी के बाईं साइड गणेश जी को रखें।
ये है सही तरीका। और सरस्वती जी का भी तस्वीर आप छोटा सा ही रखें, क्योंकि अगर आपके घर में बच्चे हैं, आप लिखा पढ़ी का काम करते हैं, तो माँ सरस्वती की कृपा बरसेगी। तो भगवान गणेश और माँ लक्ष्मी को सिर्फ दीपावली के दिन ही चेंज करना चाहिए और बाकी दिनों में नहीं करना चाहिए चेंज। सुख समृद्धि लाने के लिए माँ लक्ष्मी और गणेश जी दोनों को एक साथ उनकी पूजा जरूर करें। और माँ लक्ष्मी की मूर्ति को कभी भी दीवार से सटाकर मत रखिएगा, नहीं तो वास्तु दोष होगा। क्योंकि कोई भी मूर्ति हो, दीवार से थोड़ी सी दूरी बनाकर रखें। और देवी देवताओं की मूर्ति का सही दिशा में रखना भी जरूरी है। कई लोग क्या करते हैं, अपने पूजा घर में देवी लक्ष्मी की एक से ज़्यादा तस्वीर मूर्ति रखते हैं, लेकिन आप ऐसा ना करें। और लक्ष्मी के भाई हैं शंख, इसीलिए इस शंख को जरूर बजाएं नित्य पूजा में, ताकि आपके घर में खुशियाँ आती रहे। तो अब शालिग्राम की बात करें, देखिए शालिग्राम एक पत्थर है, लेकिन शालिग्राम भगवान को अपने घर के अंदर कभी भी मत रखिए, इसको हमेशा तुलसी जी के पास रखिए। शिवलिंग, शिवलिंग तो वैसे आप अपने घर में रख सकते हैं, पारद शिवलिंग भी रख सकते हैं और उसकी पूजा करें अगर आ, क्योंकि सबसे ज़्यादा शुभ फल पारद शिवलिंग की पूजा से ही प्राप्त होती है। पंचामृत अगर आप नियमित रूप से श्री हरि को आप भोग लगाते हैं, जो कि दूध, दही, शहद, घी और गुड़ मिलाकर बनता है, तो इस पंचामृत से अगर आप शिव जी को स्नान कराते हैं, श्री हरि को भोग लगाते हैं, भगवान श्री कृष्ण को भोग लगाते हैं, तो जीवन में धन की मुश्किलें कभी परेशान नहीं करेगी, कभी भी आपके खुशियों को नज़र नहीं लगेगी। और चंदन जो शीतलता का प्रतीक है, अगर नियमित रूप से शिव जी को लगाया जाए तो फिर आपका मन शांत रहता है, और जब मन शांत रहेगा तो सब कुछ पालेंगे आप। अक्षत भूल कर भी श्री हरि को मत अर्पित कीजिएगा, आप माँ लक्ष्मी को अर्पित कर सकते हैं, गणेश जी को जरूर अर्पित करें, लेकिन जब भी देवी देवता को अक्षत अर्पित करें धोकर। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।